और मैंने Chhattisgarh के बारे में सुना था पहले कि यहाँ का जो बैकवर्ड इलाके, मैंने सुना था कि बहुत बैकवर्ड इलाका है, लेकिन शायद मैं गलत थी, क्योंकि मैंने अब खुद अपनी यहाँ पे आके अपने कानों से सुना और आंखों से देखा है तो बहुत अलग है। जो मैं मेरी एक सोच थी Chhattisgarh के बारे में, वो मेरी सोच यहाँ पे आके बदल गई है, क्योंकि मैंने देखा कि स्पोर्ट्स में लोग इतना अच्छा कर रहे हैं और यहाँ पे हैंड राइटिंग या हैंड की कुछ जो भी क्राफ्ट, हैंड क्राफ्ट के जो चीज़ें हैं यहाँ पे, तो वो मैं देख के हैरान हो गई कि यहाँ पे लोग नेचुरल, हर चीज़ यहाँ पे नेचुरल दिखाई दे रही है मुझे। यहाँ का जो प्रकृति, जो नेचर है वो इतना नेचुरल है कि ऐसा नेचर हमने कहीं बाहर विदेशों में देखा था। मैं बुल्गारिया एक कंट्री थी उसमें गई थी और यू एस वगैरह में देखा था मैंने ऐसा जो प्रकृति नेचर, लेकिन हमारे India के अंदर मैंने कभी घूमा घूमा भी नहीं है, देखा भी नहीं इतना। तो आज यहाँ पे आके देख के मुझे बहुत खुशी भी हो रही है और मेरा मन कर रहा है कि मैं यहीं रह जाऊँ। यानी कि इतना प्राकृतिक नेचर और सब कुछ, इतने सिंपल लोग और उनकी सोच इतनी बड़ी है। सबसे मेन बात कि उनकी सोच इतनी बड़ी है और इतने अच्छे, यानी कि इतनी फास्ट यहाँ पे प्रगति हो रही है, तो बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पे आके।
एक एक तो यहाँ के जो खिलाड़ी हैं वो आगे बढ़ना तो चाहते हैं, लेकिन सुविधाओं की कमी रहती है और कहीं ना कहीं फिर वो गवर्नमेंट को भी दोष देते हैं कि गवर्नमेंट हमको फैसिलिटी नहीं दे रही है। आप भी एक ऐसे परिवार से, ऐसे जगह से आई हैं जहाँ पे फैसिलिटीज़ नहीं थी, तो खिलाड़ियों को क्या दोष देना चाहिए या अपने स्तर पर भी प्रयास करना चाहिए?
देखिए, खिलाड़ी बिल्कुल दोष ठीक दे रहे हैं, क्योंकि जो चीज़ हमने फेस की है तो हम उस चीज़ को अनुभव करके यहाँ पे पहुँचे हैं, तो हमें पता है कि किन किन प्रॉब्लमों से खिलाड़ी जूझते हैं और उनको किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। तो सरकार को बिल्कुल सुविधा देनी चाहिए और ग्रामीण क्षेत्रों में खासकर देनी चाहिए और साथ में स्कूलों में देनी चाहिए, क्योंकि जो एक बच्चा है वो स्कूल से ही सब कुछ सीखता है और वहीं से अगर शुरुआत हो जाए अगर किसी खिलाड़ी की, उनको अच्छी सुविधाएं मिल जाएं, तो हमारा जो एक खिलाड़ी खिलाड़ियों का जो रुझान है वो भी उसकी तरफ ज़्यादा बढ़ेगा और खिलाड़ियों को एक प्रोत्साहन भी बहुत ज़्यादा मिलेगा। उससे उनको आगे बढ़ने के लिए जो चीज़ें उनको बाद में मिलती वो चीज़ें अगर उनको पहले मिल जाएं तो उनका जो मेडल ले, लेने के जो चांसेज हैं वो ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
Dangal के बाद यूट्यूब और गूगल पे देखा जाए तो फोगट बहनों की जो सर्च वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है।
जी।
कितना फ़ायदा रहा आप लोगों के लिए और बाकी खिलाड़ियों के लिए भी एक फिल्म के रूप में?
फिल्म के रूप में हमें ये रहा कि क्योंकि हमें तो थोड़ी बहुत लोग जानते थे Wrestling Wrestling की वजह से, लेकिन जो मेरे पेरेंट्स थे उनको लोग नहीं जानते थे, क्योंकि उनकी मेहनत से ही हम यहाँ पहुँचे थे, तो उनकी जो मेहनत थी वो छुपी हुई थी। और इस मूवी की वजह से हमारे पेरेंट्स को एक पहचान मिली है कि और पेरेंट्स जो हैं उनको भी एक सीख मिली है कि अपने बच्चों के साथ अगर वो खड़े हों और वो अगर अपने बच्चों को कुछ बनाना बनाना चाहते हैं तो कोई भी प्रॉब्लम कुछ भी हो, अगर पेरेंट्स साथ में खड़े हैं तो आप किसी भी मुकाम को हासिल कर सकते हैं।
जी, ओलंपिक के लिए क्या टारगेट है आप सभी बहनों का?
ओलंपिक के लिए ओलंपिक की टारगेट है मेडल लेना, और जब तक हम वो पूरी नहीं करेंगे हमारी एक भूख प्यास जो है कहते हैं वो हमारी पूरी नहीं होगी जब तक हम मेडल नहीं लेंगे ओलंपिक में।
जी, thank you. तो ये थी Babita Phogat जो साफ तौर पे बता रही थी कि ओलंपिक ही उनका अगला लक्ष्य है और एकमात्र लक्ष्य है वहाँ पे Gold Medal हासिल करना। साथ ही उन्होंने छोटे खिलाड़ियों के लिए भी सलाह दी है कि कोई भी खिलाड़ी मेहनत करने से उसे नहीं कतराना चाहिए और सुविधाएं भले ही कम हो उसे अपना प्रयास करते रहना चाहिए और सरकार की ये कोशिश होनी चाहिए कि वो खिलाड़ियों को आगे बढ़ाने का काम करती रहे।